Hello guys, this is Bhushan Gayakwad again. आप सभी का स्वागत है फिर एक बार इस नए video lecture में। दोस्तों इस video lecture में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे microbes एंड their pest के टेबल के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली जैसा मैंने लास्ट video lecture में आपसे प्रॉमिस किया था कि ये टेबल आपको पूरे तरीके से लर्न करवाऊंगा और ये टेबल आपके लिए एकदम चुटकी का खेल हो जाएगा। आपको ये इतने भारी भारी नाम दिख रहे हैं, इसके पेस्ट पैथोजन दिख रहे हैं, पैथोजन के होस्ट दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये कैसे याद करना है, देखो पहले हम क्या पढ़ रहे हैं वो हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। हम पढ़ रहे हैं microbes का role as a biocontrol agent, मतलब micro organism as a biocontrol agent work करते हैं, ठीक है। मतलब microorganism के मदद से हम किसी पेस्ट की या इंसेक्ट की ग्रोथ को कंट्रोल कर सकते हैं जो हमारे प्लांट को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे कीड़े होते हैं जो, जो प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं, अगर हमें उनको कंट्रोल करना है तो हमें कोई microorganism को यूज करना पड़ेगा ताकि उसको हम कंट्रोल कर पाए, ठीक है। वैसे अगर कोई microorganism डिसीज कॉज कर रहे हैं, पैथोजन है, ठीक है, तो उसको भी कंट्रोल करने के लिए हम microorganism का ही यूज करते हैं, किसी और microorganism का, ठीक है। तो इस तरीके से हम microorganism के बारे में बात करने वाले हैं और इनके क्या होस्ट होने वाले, मतलब वो किसको कंट्रोल करेंगे, कैटरपिलर को कंट्रोल करेंगे, बीटल को कंट्रोल करेंगे या कैबेज को कंट्रोल करेंगे, ठीक है, कैबेज वर्म को, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम देखेंगे कि कौन-कौन से microorganism है और किस किस को ये कंट्रोल करते हैं। तो ये पूरा टेबल आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहिए, ठीक है। चैनल को लाइक जरूर कर दीजिए अभी, ठीक है, मतलब वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। I hope मेरे वीडियो लेक्चर्स आपको पसंद आते हैं, ठीक है। तो हमने ये टेबल को देखो कुछ सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया और ट्रिक्स को भी मैंने यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। तो इसको हम वन बाय वन एक एक सेगमेंट हम डिस्कस करते हैं। तो पहला हम बात कर रहे हैं बैक्टीरिया का कि कौन कौन से बैक्टीरिया हम यूज करते हैं as a biocontrol agent. तो बैक्टीरिया में कौन कौन से बैक्टीरिया है, देखो बैसिलस थुरिंजेंसिस, ठीक है, दूसरा बैक्टीरिया है बैसिलस पैपिली और तीसरा बैक्टीरिया है बैसिलस लेंटीमॉर्बस। तो तीन बैक्टीरिया है, बैसिलस थुरिंजेंसिस, बैसिलस पैपिली और बैसिलस लेंटीमॉर्बिस। तो इसको याद कैसे करना है, पहले हमको तीनों के नाम याद होने चाहिए कि भाई कौन से तीन बैक्टीरिया है। तो तीन बैक्टीरिया कौन कौन से है, बैसिलस थुरिंजेंसिस जिसको बीटी बोलते हैं, बैसिलस पैपिली, ठीक है, और बैसिलस लेंटीमॉर्बस। तो ये याद करने के लिए ये ट्रिक है, that is बेटी पाप लगेगा बेलन मारेगी तो, ठीक है। बेटी है जो किसी को बेलन मार रही है, वो बोल रहा है बेटी पाप लगेगा अगर बेलन मारेगी तो। तो बेटी से क्या आ गया, बीटी आ गया, ठीक है। पाप लगेगा से क्या आ गया, पैपिली, पाप पैपिलगी, पाप लगेगा पैपिली, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको, बैसिलस पैपिली, ठीक है। बेलन, बेलेंटी मॉर्बस, देखो बी लेंटी मॉर्बस, बेलेंटी मॉर्बस, बेलन हो गया ना, बेलन मारेगी तो मॉर्बस भी आ गया, मॉर्बस, मार, मार तो बस मेरे को पाप लगेगा, तू मार तो बस तेरे को पाप लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं that is बेटी पाप लगेगा बेलन मारेगी तो, ठीक है। तो उसमें क्या आएगा, that is BT, बेटी फॉर बेसिलस थुरिंजेंसिस बीटी, ठीक है, पाप लगेगा पैपिली, ठीक है, बैसिलस पैपिली, बेलेंटी, बेलेंटी मॉर्बस, बेलन मारेगी तो बेलेंटी मॉर्बस, ठीक है। तो ये याद रखना, बी लेंटी मॉर्बस, बैसिलस लेंटी मॉर्बस, ठीक है।
इसके बाद ये तो हमको याद हो गया कि तीन बैक्टीरिया के नाम है, एक बैक्टीरिया है दैट इज बैसिलस थुरिंजेंसिस, एक है पैपिली, एक है बैसिलस लेंटिमॉर्बस, ठीक है, तीन याद हो गए। अभी हमको याद करना है कि ये कौन सा बैक्टीरिया किसको अफेक्ट करता है, यानी कौन से होस्ट को कंट्रोल करता है। तो बैसिलस किसको कंट्रोल करता है, कैटरपिलर को। तो बैसिलस के नीचे हम कैट लिखेंगे, दैट इज बेटी जो है, बेटी को कैट चाहिए, बेटी को क्या चाहिए, कैट, बेटी यानी बीटी, बेसिलस थुरिंजेंसिस, कैट चाहिए, ठीक है। पापा को क्या चाहिए, पापा, बेटी का पाप बाबा बाप, पापा बोल रहा है, बेटी का जो पापा है वो बोल रहा है, बेटी को बोल रहा है कि बेटी बेलन मारेगी तो पाप लगेगा, ठीक है। तो पापा को क्या चाहिए, ठीक है, पापा को चाहिए कैब, कैब बोले तो भाई गाड़ी करनी है, ओला उबर कहीं पे जाना है, ठीक है, तो कैब, ठीक है। और बेलन से किसको मारना है, बीटल को, बेलन से किसको मारना है, बीटल को। तो आपको याद रखना है कि बेटी कैट लेके पापा के साथ कैब में जा रही है और बीटल को बेलन से मार रही है। तो ऐसी कोई स्टोरी बनानी है आपको, जैसे आप स्टोरी बनाओगे तो आपको चीज़ें याद रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे पापा और बेटी की एक स्टोरी बनती है, ठीक है। बेटी क्या कर रही है, पापा को बेलन मार रही है, पापा क्या बोल रहे हैं, पापा बोल रहे हैं भाई बेटी, बेटी बेलन मारेगी तो पाप लगेगा, तो वही बोल रही है बेटी पाप लगेगा बेलन मारेगी तो, तो बेटी फॉर बेसिलस थुरिंजेंसिस, ठीक है। फिर पाप लगेगा से क्या होगा, पैपिली, ठीक है, और बेलन मारेगी से क्या होगा, बेसिलस लेंटिमॉर्बस, ठीक है। बेटी को क्या चाहिए, कैट चाहिए, पापा को क्या चाहिए, कैप चाहिए, और दोनों मिलके बेलन से किसको मारेंगे, बीटल को मारेंगे। तो याद हो गया हमारा, that is cat for caterpillar, ठीक है। आ, दूसरा हमने बोला that is cab for cabbage worm, और फिर अडल्ट बीटल, बीटल को मारेगी यानी अडल्ट बीटल, ठीक है। तो ये ट्रिक अगर आपको पसंद आई है तो लाइक जरूर कीजिए, ठीक है। दूसरा, दूसरा आगे बढ़ते हैं, अभी तक नहीं किया तो कर दीजिए भाई। दूसरी ट्रिक और ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब ये बाप बेटी की स्टोरी खत्म होती है, अब आती है यहाँ पे बुआ की स्टोरी। कोई एक बुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे ये फंगल डिजीजेस है, फंगल फंजाइज है, फंजाइज है, सॉरी डिजीजेस नहीं है, ये फंजाई है, फंजाई के नाम है ये चार। और ये फंजाई जो है ये बायो कंट्रोल एजेंट का काम कर रहे हैं, मतलब ये फंजाई हमारे इन microorganism, इन इंसेक्ट की ग्रोथ को कंट्रोल करेंगे, ठीक है। ये जो इंसेक्ट है इन इंसेक्ट की ग्रोथ कंट्रोल करेंगे ये माइक, ये फंजाई microorganism, ठीक है। तो फंजाई में देखो पहला फंजाई है बुवेरिया बेसियाना, दूसरा फंजाई है एंटोम, एंटोमोप्थोरा, ठीक है, तीसरा फंजाई है पैलिडोरिसियम, ठीक है, और चौथा है झोप्थोरा रेडिकन्स, ठीक है। तो ये आपको चार नाम है, चार नाम में पहला कौन सा है, बुवेरिया बेसियाना, दूसरा है एंटोमोप्थोरा, तीसरा है दैट इज पैलिडोरिसियम, पैलिडोरोसियम, ठीक है, और चौथा है जोप्थेरा रेडिकन्स, ठीक है। तो ये चार नाम आपको याद करने, कैसे याद रहेंगे, याद रहेंगे दैट इज पहली ट्रिक है, पहली ट्रिक चारों को याद करने के लिए ट्रिक है, बुआ इतना थोड़ा काफी है बसना, ठीक है, बुआ बसना ऐसा बोलेंगे, बुआ बसना इतना थोड़ा काफी है, इतना थोड़ा काफी है, बुआ बसना इतना थोड़ा काफी है, ठीक है। मतलब बुआ कुछ चीज लेते जा रही है, लेते जा रही है, और कोई उसको बोल रहा है कि बुआ बसना इतना थोड़ा काफी है, इतना थोड़ा काफी है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, बुआ बसना से क्या आएगा, बुवेरिया, बुआ बुवेरिया, बसना यानी बेसियाना, ठीक है, बुआ बसना, बुवेरिया बेसियाना, पहला नाम हो गया। इतना थोड़ा, इतना थोड़ा से एंटोमोपथोरा याद आता है, एंटोमोपथोरा, इतना थोड़ा, थोड़ा, ठीक है, काफी है, वो वैसे का वैसा, बुआ इतना थोड़ा काफी है, दैट इज दो नाम याद हो गए हमारे, बुआ बसना यानी बोवेरिया बसियाना, ठीक है, दूसरा इतना थोड़ा यानी एंटोमोपथोरा, ठीक है। तीसरा देखो, पहले ही डरो से हम, पहले ही हम डरे से, मतलब मान लो बुआ कोई चोरी कर रही है, बुआ किसी चीज को चुरा रही है और कोई बुआ को बोल रहा है कि बुआ बस ना, इतना काफी है और मत चुराओ, पहले ही डरो से हम, पहले ही हम डरे से है, ठीक है, तो पहले से ही मैं डरा हुआ हूँ, तो पैलियोडेरेसियम, ठीक है, पैलीडेरोसियम, पैलीडेरोसियम, देखो पैलीडेरोसियम हो गया याद, पहले ही डरो से हम, ठीक है। फिर बुआ क्या बोलती है, बुआ बोलती है भाई झोप थोड़ा रडू नको, मराठी में बोलती है बुआ झोप थोड़ा, झोप थोड़ा यानी सो जा थोड़ा, सो जा को यानी हम बोलते हैं झोप, झोपना यानी सो जाना, ठीक है, याद करो थोड़ा, झोपना यानी सो जाना, झोप थोड़ा रडू नको, रडू नको यानी रो मत, ठीक है, तो झोप थोड़ा रडू नको, तो ये झोप थोड़ा रडू नको से देखो पूरा नाम याद होता है, झुपथेरा रेडिकन्स, ठीक है, झुपथोरा रेडिकन्स। अब मराठी में आपको अगर आता होगा तो वेल एंड गुड है, नहीं आता होगा तो आपको इसकी थोड़ी सी ट्रिक बनानी पड़ेगी, ठीक है, लेकिन मेरे को यही बेस्ट लगी इसलिए मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी ट्रिक क्या बनती है, हम बोलते हैं बुआ बस ना इतना थोड़ा काफी है, पहले बुआ बस ना इतना थोड़ा काफी है, पहले ही डरो से हम, ठीक है। फिर बुआ बोलती है झोप थोड़ा रडू नको, थोड़ा सो जा रो मत, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रिक क्या बनती है, बुआ बसना यानी बोवेरिया बेसियाना, ठीक है। दूसरा, दूसरा क्या बनता है, दूसरा बनता है इतना थोड़ा, इतना थोड़ा यानी एंटोमोपथोरा। तीसरा पहले ही डरोसियम यानी पैलीडेरोसियम, ये नाम बन जाता है। और चौथा झोपथोरा रेडिकन्स, ठीक है, झोपथोरा रेडिकन्स यानी झोपथोरा रडू नको, ठीक है। समझ में आया? आई होप ये समझ में आया होगा और मजा भी आया होगा, ठीक है। अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। <laughs> चलो नेक्स्ट बढ़ते आगे। अब इसको हम देखेंगे कि भाई इसके हमें ये जो है ये होस्ट कैसे याद रखने हैं। होस्ट, होस्ट को याद रखने के लिए अब यहाँ पे देखो बुआ बेसियाना, अगेन बुआ जो है बुआ बैठी है, बुआ बेसियाना यानी बुआ बैठी है, ठीक है, बुआ बैठी है आफ्टर टेकिंग क्रोसिन, बुआ ने एक क्रोसिन की गोली ली और वो बैठ गई, तो आफ्टर से एफाइड आ गया, आफ्टर से एफाइड आ गया और क्रोसिन से क्रॉसी आ गया। देखो देखो बुवेरिया बेसियाना किसको कंट्रोल कर रहा है, अफाइड क्रॉसी। अफाइड क्रॉसी का मतलब क्या हो गया, आफ्टर टेकिंग क्रोसिन, बुआ बैठ गई, ठीक है, बुवेरिया बुआ बैठ गई, बी ए बैठ गई, ठीक है, आफ्टर टेकिंग क्रोसिन, क्रोसिन लेने के बाद, तो आफ्टर फॉर अफाइड क्रॉसी। ये ट्रिक भी याद करना पड़ेगा बेटा आपको, ठीक है। या तो आपको डायरेक्ट नाम याद होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नाम से डायरेक्ट एफाइड क्रॉसी याद आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं आता है तो ट्रिक याद करना भी एक ट्रिक है, ठीक है। तो जो ट्रिक्स हम मैं इतनी सारी ट्रिक बता रहा हूँ तो उसको आपको स्टोरी बनानी पड़ेगी। पहली स्टोरी बेटी और बाप की है, दूसरी स्टोरी बुआ की है, ठीक है, जो चोरी कर रही है उसको बोल रहे हैं भाई बस इतना थोड़ा काफ़ी है, ठीक है, पहले ही डरो से हम, ठीक है। वो बोलती है बस धूप थोड़ा रड़ू नको। फिर बु-, बुआ थक गई चोरी वोरी करके, अब बुआ क्या कर रही है, बैठ रही है, कोस-, क्रोसिन ले लिया बुआ ने और बुआ बैठ गई, ठीक है, दैट इज द स्टोरी, ठीक है। बुआ बैठ गई है क्रोसिन लेके। इतना थोड़ा इसके आगे उंगली काटा, इतना थोड़ा उंगली काटा, इतना थोड़ा यानी वही इतना थोड़ा उंगली काटा, उंगली काटा यानी किसी की उंगली काट दी, इतनी थोड़ी सी उंगली काट दी, ठीक है। और बुआ की स्टोरी में ऐड कर सकते हो कि बुआ के साथ जो गया था उसकी उंगली कट गई किसी चीज़ से, ठीक है, इतनी थोड़ी उंगली कट गई, जिसने बोला था इतना थोड़ा काफ़ी है उसी की उंगली कट गई, इतनी थोड़ी उंगली कट गई, उंगली कट गई से तो हम क्या बोलेंगे, अंगुइकुलाटा, क्या बोलेंगे, अंगुइकुलाटा, उंगली कट गई अंगुइकुलाटा याद आता है। एंटोमोप्थोरा, इतना थोड़ा एंटोमोप्थोरा अंगुइकुलाटा, ठीक है, तो ये याद होगा। अफाइड अंगुइकुलाटा है ये, ए फॉर अफाइड, ठीक है। नेक्स्ट, पहले ही डरों से हम, देखो पहले ही डरों से हम, फिर मिला बग। पहले से, पहले वो डरा, डरा सा था, जब बुआ के साथ चोरी करने गया था तो डरा सा था, फिर उसको कोई बग मिला, बग यानी कोई एक कीड़ा मिला, ठीक है, और कोई माइट मिला, कोई और एक माइट मिला, कीड़ा मिला, ठीक है, फिर डर खत्म हो गया उसका, फिर डर खत्म हो गया। तो याद कैसे रखना है, पहले ही डरों से हम, पहले से हम डरे से थे पहले से, ठीक है, फिर उसके बाद एक बग मिला और फिर एक माइट मिला, ठीक है, तो बग मिला यानी मिली बग, बग मिला यानी मिली बग, मिला बग, ठीक है, मिली बग, फिर माइट भी मिला तो माइट, तो ये याद हो गया है। पैलियोडेरोसियम किसको कंट्रोल करता है, मिली बग और माइट को, ठीक है। इसके अलावा अब लास्ट में है झुपथोरा रेडिकन्स। झुपथोरा रेडिकन्स को कैसे याद करोगे, जू वाइट, जैसे स्नो वाइट होता है, जैसे स्नो वाइट पढ़े होंगे ना, स्नो वाइट बचपन में एक कहानी थी, ठीक है, तो स्नो वाइट जैसे जू वाइट याद करना है आपको, zoo for Zupophthora, white for यहाँ पे बोलेंगे white flies, white for white flies, ठीक है, ये याद रहता है मेरे को। या फिर मराठी बच्चों के लिए बहुत अच्छा है व्हाइट झुरड़, जो कॉकरोच है व्हाइट कलर का है, व्हाइट झुरड़, झुरड़ यानी कॉकरोच को बोलते हैं मराठी में, ठीक है, तो व्हाइट झुरड़, व्हाइट का मतलब व्हाइट फ्लाइज, ठीक है, और झुरड़ मतलब जू फॉर झुपथोरा, रड़ फॉर रेडिकन्स, ठीक है, झुरड़, ठीक है। तो ये भी आप ट्रिक याद कर सकते हो, मराठी वाली या हिंदी वाली, जो आपको पसंद है, ठीक है। तो ऐसे दोनों ट्रिक मैंने शेयर कर दी। तो पहली देखो, फिर एक बार मैं यहाँ पे आपको रिवाइज कर रहा हूँ। पहले हमने बाप बेटी की कहानी सुनी जिसमें हम बोलते हैं बेटी पाप लगेगा, बेलन मारेगी तो बेटी से बीटी, बैसिलस तुरिंजेंसिस, पाप फॉर पेपिली, ठीक है, बेलन मारेगी बे लेंटीमॉर्बिस, बैसिलस लेंटीमॉर्बिस, ठीक है। बेटी को चाहिए कैट, पापा को चाहिए कैब, दोनों मिलके मारेंगे बेलन से किसको, बीटल को, हो गया क्लियर। फिर आती है बुआ की स्टोरी। बुआ बसना इतना थोड़ा काफी है, कोई बोल रहा है, ठीक है, जो इतना थोड़ा बोल रहा है उसी की उंगली कटने वाली आगे, याद रखना, ठीक है। तो इतना थोड़ा कॉपी है, बुआ बसना बुएरिया बेसियाना, इतना थोड़ा एंटोमोपथोरा, ठीक है। पहले ही डरों से हम, पहले से हम डरे से, तो पहली डैरोसियम, ठीक है, ये हो गया। और लास्ट में झोपथोरा रेडिकन्स, बुआ बोलती है झोप थोड़ा रडुनो को, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बुआ बैठी है तो बुआ आफ्टर टेकिंग क्रॉसिंग बैठी है, तो यहाँ पे अफाइड क्रॉसिंग आ गया, ठीक है। इतना थोड़ा दैट इज एंटोमोपथोरा, उंगली कट गई अंगुइकुलाटा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं पहले ही डरों से हम, पहले ही डरों से हम, उसके बाद डरे थे तो उसको क्या मिला, मिला बग और माइट, मिली बग और माइट हो गया, ठीक है। जू वाइट, स्नो वाइट जैसा जू वाइट याद रख सकते हो, या फिर हम याद रखते हो व्हाइट झुरड़, व्हाइट झुरड़ यानी व्हाइट फ्लाई जो कि झुपथोरा रेडिकन से व्हाइट फ्लाई कंट्रोल होती है, ठीक है। तो ये भी हमने टेबल याद कर लिया। आई होप ये भी टेबल याद किया होगा आपने, अच्छे से समझ में आया होगा। समझ में आया तो लाइक कर दो भाई, कितने बार बोलूँ आपको, ठीक है। मतलब आप जो भी वीडियो देखते हो ना, देखो कोई भी यूट्यूबर या कोई भी टीचर जब वीडियो बनाता है तो वो अपने कंफर्ट जोन को छोड़ के देखो ऐसी चीज़ पढ़ा रहा है जिसमें बहुत सारे लोगों को मे बी इंटरेस्ट नहीं भी होता है, ठीक है। तो अगर कोई इतना आपके लिए एफर्ट ले रहा है तो आपको एक लाइक करने में कुछ भी नहीं जाता है, लाइक कर दीजिए, देते जाइए वीडियोस को, ठीक है। और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियोस पहुँचेंगे, ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो हमको भी थोड़ा अंदर से एनकरेजमेंट फील होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं that is protozoa, protozoans. Protozoan जिनको हम बायो कंट्रोल एजेंट यूज करते हैं, ठीक है। प्रोटोजोअन्स क्या होते हैं याद करो, प्रोटोजोअन्स मतलब पहले आए हुए एनिमल, सबसे पहले एनिमल अमीबा वगैरह, ठीक है। तो प्रोटोजोअन में एक प्रोटोजोआ है नोसीमा लोकस्टी। नोसीमा लकस्टी को कैसे याद करेंगे, बड़ा सिंपल से, एक सीमा नाम की लड़की को हम बोल रहे हैं नहीं सीमा लक अस्ते, लक होता है, नो सीमा लक अस्ते, तो नाम से ही याद हो गया। देखो नो सीमा, नो सीमा, नो सीमा लक अस्ते, लकस्ते यानी लकस्टी, याद हो गया, ठीक है। तो इसमें और कैसे याद करेंगे, लकस्टी से cat for caterpillar plays cricket in grass, cat जो है क्रिकेट प्ले कर रही है ग्रास में, cat for caterpillar plays cricket, cricket for crickets, crickets यानी छोटे छोटे जो इंसेक्ट्स होते हैं उनको क्रिकेट बोलते हैं, उनको ग्रो, उनको ये कंट्रोल कर रहा है और ग्रास हॉपर को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो नो सीमा लकस्टी, नो सीमा लकस्टी जो प्रोटोजोअन है वो कैटरपिलर, ग्रास हॉपर और, अ, क्रिकेट्स को कंट्रोल करता है, ठीक है। अब लास्ट में आता है NPV, that is nucleopolyhedroviruses. Nucleopolyhedroviruses NPV या ग्रेन्युलोवायरसेस दैट इज जीवी, ठीक है। ये दोनों मिलके कंट्रोल करते हैं कैटरपिलर को, जिप्सी मॉथ को, एंट्स को, वास्प को और बीटल को। तो इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है उसको देखो क्या ट्रिक है, नो कार नो जिप, कार भी नहीं चाहिए जिप भी नहीं चाहिए, ठीक है, कार भी नहीं चाहिए जिप भी नहीं चाहिए, जिप भी होती है, ठीक है। एंड ग्रैनी वॉज बीस्ट, कोई कार नहीं है कोई जीप नहीं है, बट फिर भी हमारी ग्रैनी, हमारी ग्रैंड मदर बीस्ट है, बीस्ट, ठीक है, तो उसको या बेस्ट है, no car no jeep but my grandmother is best, ऐसा भी बोल सकते हो, एंड ग्रैंड मदर इज बेस्ट। तो इसको कैसे याद रखेंगे, no for NPV, car for caterpillar. तो देखो एनपीवी कैटरपिलर को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, एनपीवी जिप्सी मॉथ को भी कंट्रोल कर रहा है, तो नो अगेन एनपीवी किसको कंट्रोल कर रहा है, जिप्सी मॉथ को। तो NPV no car for caterpillar, no jeep मतलब जिप्सी मॉथ को भी कंट्रोल कर रहा है, NPV controlling caterpillar, NPV controlling gypsy moth, ठीक है। And for ant, NPV controlling ant, granny for granulovirus. अब देखो ग्रैन्युलोवायरस किसको कंट्रोल कर रहा है, ग्रैन्युलोवायरस कंट्रोल कर रहा है वास्प, वास्प बीस्ट बोला है, वास्प और बीस्ट फॉर बीटल, ठीक है, तो बीटल को कंट्रोल कर रहा है। तो no car no jeep and granny was best, best यानी बीस्ट, बीस्ट भी बोल सकते हो, बेस्ट भी बोल सकते हो। तो यहाँ पे हमने चार ट्रिक देखी, चार ट्रिक कौन कौन सी, पहली ट्रिक हमने बेटी और बाप की देखी, दूसरी ट्रिक हमने देखी बुआ की, बुआ जिसको कोई बोल रहा है कि बुआ बस करना भाई इतना थोड़ा काफ़ी है, पहले ही मैं डरा हुआ हूँ, ठीक है, बुआ बोलती है बस थोड़ा रडू नको, फिर बुआ बैठती है, फिर क्रोसिन लेती है, तो आफ्टर टेकिंग क्रोसिन अफाइड क्रॉसी, ठीक है। फिर उसके बाद जो बोलता है बुआ को बस करना इतना थोड़ा काफ़ी है, इतनी थोड़ी उसकी उंगली कट जाती है, अंगुइकुलाटा एंटोमोपथोरा से अंगुइकुलाटा, ठीक है। उसके अलावा हम बाल-, बोलते हैं पहली डरों से हम, पहली डरों से हम डरे थे, तो डरने के बाद मिला एक बग, मिला एक माइट, तो मिली बग मिली माइट, ठीक है। और रेडिकन्स को हम बोलेंगे वाइट जुरड़, ठीक है, या वाइट फ्लाई जो है झोपथोरा रेडिकन्स कंट्रोल करेगा, या फिर हम बोलेंगे जू वाइट, झोपथोरा रेडिकन्स कंट्रोल करेगा वाइट फ्लाइज को, ठीक है।
इसके अलावा हमने बोला नो सीमा लकस्ते, लकस्ते तो फिर cat play cricket in the grass, ठीक है। इसके अलावा हमने बात की that is virus, न्यूक्लियोपॉलीहाइड्रोवायरस, जिसमें हमने बोला that is no car no jeep and granny is granny was best, ठीक है, no car no jeep granny was best. तो ये भी हमारी ट्रिक हो गई जिसमें हमने no for NPV, no for NPV, NPV से कैटरपिलर, एनपीवी से जिप्सी मॉथ, ठीक है, एंड फॉर एंट, ठीक है। ग्रैनी ग्रैन्युलो वायरस किसको कंट्रोल करता है, वास्प और बीटल, वॉज बेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी ये जो ट्रिक है पूरे टेबल की कंप्लीट हो जाती है। देखो ये टेबल इतना ईजी है, आपको अभी पूरा याद हो चुका होगा मेरे ख्याल से, bacterial biocontrol agent, fungal biocontrol agent, protozoan viruses. या अगर एम एच टी सी टी में इसका कोई भी पॉइंट आता है तो आप इजीली उसका आंसर लिख सकते हो बाय हैविंग दिस ट्रिक, ठीक है। अब इसके अगले video lecture में हम हर्बिसाइड्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आई होप अगर ये video lecture आपको पसंद आया है, ठीक है, जैसे कि मुझे लगता ज़रूर है कि आपको पसंद आया होगा, इतनी अमेजिंग ट्रिक कोई और शेयर कर ही नहीं सकता मेरे, मतलब ये तो घमंड हो जाएगा, बट स्टिल मेरे को ऐसा लगता है कि भाई आ, ट्रिक बहुत अच्छी है, मैंने बहुत मेहनत लेके इसको बनाया है। अगर पसंद आया तो वीडियो लाइक कर कीजिएगा ज़रूर, ठीक है, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। एक स्टोरी बना के, एक ट्रिक बना के आपके सामने प्रेजेंट किया है, इससे आपको याद रखने में बहुत आसानी होगी, ठीक है। अगर पसंद आता है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियोज़ के साथ बने रहिए, हमारे दोस्तों के साथ बने रहिए, दोस्तों की मदद करते रहिए, खुश रहिए, ज़िंदगी के मज़े लेते रहिए। Thank you very much.